वो आ गया, देखो, देखो वो आ गया और वही, क्या हाल है? आपकात पता है तुम्हारी? नहीं पता? एपपल अपना आइफोन सीरिस को लांच कर रहा है प्राइस देख लो, पता चल जाएगा तो भाई हर साल एपल हमें हमारी अवकात याद दिलाने के लिए अपने आइफोन सीरिस को लांच करता है और इसी सुब काम के तायाट एपल अपने आइफोन 11 सीरिस को भी लांच कर चुका है और जल्दी ये सीरिस हमें इंडिया मी भी देखने को मिल जागा तो इस वीडियो में हम ना चाहते हुए भी iPhone 11 series के कुछ features के बारे में बात करेंगे मगर उससे बाएले वाई वीडियो का like कर दो, चैनल को subscribe नहीं करे हो तो चैनल को subscribe करेंगे notification bell को दबा देना ताकि नेक्स्ट वीडियो को सबसे पहले मिलेगा और चलिए अब वीडियो के जाल लंबन करते हुए जानते हैं iPhone 11 series के कुछ features के बारे में तो iPhone 11 series के launch event के दोरान company ने ये बताया कि iPhone 11 series के smartphone में कुछ नया glass design का use करा गया है जिससे smartphone ज़्यादा डियूरेबल हो जाता और smartphone में scratches वगेरा आने का problem है वो solve हो जागा ज़्यादा scratches वगेरा आने का problem जो है वो नहीं होगा इसके साथ ये smartphone जो है वो अगर कभी गिर जाता है तो तूटने के chances जो है वो थोड़े से कम हो जाते है और अगर बात करें तो smartphone गिरने के बाद जो दिल के दोरे आते है ना वो थोड़े से कम हो जाएंगे तो इस बार हमें iPhone 11 इस smartphone में dual camera का setup देखने को मिल जाता है यहाँ पर हम आपको एक बात बता दूँ कि iPhone 11 जो है ना वो iPhone XR का upgrade है और पिछले बार को जो iPhone XR था ना उसमें हम एक विल single camera देखने को मिलता था जबकि इस बार smartphone को upgrade करका iPhone 11 में हमें dual camera का setup दिया गया है जहाँ प्राइमरी camera जो है वो 12 Megapixel का एक wide angle camera और दूसरा जो camera है वो 12 Megapixel का एक ultra wide angle camera है तो iPhone 11 जो है वो सबसे सस्ता वाला है यानि कि सबसे छोटा वाई है तो इसे ज्यादा महंगा करने के लिए से दो और smartphone में विक्सित करा गया है जो कि है iPhone 11 Pro और iPhone 11 Pro Max और इन दोनों स्मार्टफोन में 12 Megapixel का triple rear camera देखने को मिल जाता है जहाँ पर एक जो camera है वो wide angle camera है दूसरा जो है वो ultra wide angle camera है और तीसरा जो camera है वो एक telephoto lens है और यहां मैं आपको बता दूँ कि iPhone 11 Pro और iPhone 11 Pro Max दोनों स्मार्टफोन से आप काफी गजब बले photos क्लिक कर सकते हो क्योंकि company का कहना है कि इन स्मार्टफोन में machine learning का यूज़ होगा जिससे कि आप स्मार्टफोन में photos जो है वो काफी कमाल के क्लिक कर सकते हो तो iPhone 11 series की तीनों स्मार्टफोन में हमें slow motion का support देखने को मिल जाता है यानि कि आप चाहो तो front camera के यूज़ करके या फिर back camera के यूज़ करके slow motion में videos capture कर सकते हो और अगर इससे मैं थोड़ा से technically बताऊं तो आप 120 fps की speed में slow motion में videos capture कर सकते हो तो इस बार iPhone 11 series की smartphone में A13 processor देखने को मिल जाता है जो कि Apple का अब तक का latest processor है साथ ही ये processor जो है वो 7 nanometer technology पर based है यानि कि smartphone का बैटरी life है ना वो काफी ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा साथ ही smartphone का performance है वो भी काफी ज़्यादा अच्छा होने वाला है क्यूंकि Apple का A13 processor जो है ना वो Apple के A12 processor के comparison में 20% ज्यादा फास्टर है overall smartphone का जो performance हो ना वो हमें काफी ज़्यादा अच्छा देखने को मिलेगा तो iPhone 11 Pro और iPhone 11 Max Pro दुनोई smartphone में हमें Super Retina XDR display देखने को मिल जाता है जो कि HDR10 के support के साथ आता है यानि कि smartphone के display का जो color reproduction और जो भी brightness होगा वो काफी ज़्यादा अच्छा होने वाला है यानि कि display का experience होगा वो भी काफी ज़्यादा better होगा तो इस बार के iPhone 11 series में हमें Wi-Fi 6 का support देखने को मिल जाता है जो कि Wi-Fi 5 के comparison में 30 से 40% ज़्यादा faster है तो इस बार iPhone 11 Pro और iPhone 11 Pro Max दूनोई smartphone में हमें better battery life देखने को मिलेगा और आपको पता है कितना ज़्यादा इनका battery life जो है वो better होने वाला है कि iPhone 11 Pro smartphone जो है वो 4 गंटा ज्यादा battery backup देने वाला है iPhone XS smartphone से और iPhone 11 Pro Max smartphone जो है वो 5 गंटा ज्यादा battery backup देने वाला है iPhone XS Max smartphone से तो आइफून 11 सीरिस के तीनों स्मार्टफोन में 4K रिकोडिंग का support देखने को मिल जाता है यानि कि आप चाहो तो front cameras 4K recording कर सकते हो या फिर back cameras recording कर सकते हो तीनों camera में 4K recording का support देखने को मिल जाता है तो वे आइफून 11 सीरिस को काफी सारे color में launch करा गया है जहां पर iPhone 11 Pro और iPhone 11 Pro Max स्मार्टफून जो है ना इसे 4 कलर आप्शन में लाँच करा गया है और iPhone 11 तो Cadbury Gems को भी मात दे दे क्यूंकि iPhone 11 को टोटल 6 कलर आप्शन में लाँच करा गया है तो भाई यह था iPhone 11 सीरिस के स्मार्टफून के कुछ फीचर्स को लिएकर एक छोटा सा अफडेट तो नीचे कमेंट करके बताओ कि यह स्मार्टफून इंडिया में भी लाँच हो गया है प्राइस तो आपको बता ही होगा प्राइस के बारे में आप क्या सूचती हो और Apple iPhone के बारे में आप क्या सूचती हो नीचे कमेंट में जरूर सा बताना तो भाई फिलाल के लिए इस वीडियो में बस अतना ही वीडियो पस्तना है हो तो इस वीडियो को लाइक कर दिने नीचे कमेंट करके पूँच ले ना अगर आपको कुछ भी कन्फूज है अगर आपने दोस्तों कर दिना ताकि उन्हें पस्तना नहीं कर रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नौटिप से अबर को दबादे यार ताकि नेक्स्ट वीडियो को सबसे पहले मिल सके तो मैं मैं आपसे ने वीडियो में दपता के लिए बुबाई थैंक्च्यो